पार फिर से आप सभी का स्वागत है हर अरगंगे जेगंगे में या दोस्तों अभी हरिद्वार पहुँच चुके हैं हर की फोड़ी के दर्शन आप लोगों को कराने हैं धूब भी अच्छी खासी निकल रही है हरिद्वार में तो आज कल हर की फोड़ी पहुँचते हैं कि आपको आने वाला हर एक अपडेट हरिद्वार का मिलता रहे हैं अगर आप हरिद्वार आना चाहते हैं तो हर की फोड़ी के भी आप लोगों को दर्शन कराएंगे और कहां-कहां से आप हमारी वीडियो दिख रहे हैं यह तो आप सभी कमेंट में बताएं और सभी हर-हर करेंगे यह कमेंट में लिखते रहे हैं और सबसे पहले हम आपको दर्शन कराने वाले हैं नाई घाट के और नाई घाट की भीड की बात करें तो देख सकते हैं आपके सामने हैं अच्छी खासी वीड है यह देखिए वीड तो काफी ज़्यादा जो है आप लोगों को यहा अब आगे चलेंगे आगे की दर्शन भी आप लोगों कराएंगे और सेटेड़े संडे तो हमेशा ही भीड रहती है पर इस बार जो है ज्यादा भीड देखने को मिली है हरीद्वार में करें और एक आँया और गंदग्य की बात करें तो बहुत हिजादा गंदगी देखने मिल रही है दोस्तों जो भी हरीद्वार में आता है वह अपने आप ही जो है अपनी सफाई करना स्टार्ट करें यहां पे तभी हैंपे सफाई हो पाईघी यह देखिए इस इस तरह से जो भी भक्त यहां पर आते हैं पन्नी लेते और यह पर छोड़ देते तो इसकी वज़े से बहुत ही ज़्यादा गंदगी होती है अभी हम आचुके हैं धनुसपुल पर और इस्थित ही देख सकते हैं आप धनुसपुल के पास भी बहुत ही ज़्यादा आज करते रहें दोस्तों कि धन स्कुल पर माच चुके हैं और गंदगी तो बहुत ही जदा आप लोगों को यहां पर देखने को मिल रही होगी अगर आप ऐसी लगातार हरीदुवार की वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको आने वाले समय की हर एक अपडेट मिलता रहे और अभी हम आ चुके हैं बरमकुन घाट पे आप में से कोन कोन जानता है कि इस घाट का बरमकुन घाट नाम क्यूं पड़ा तो कमेंट में जरूर बताएं सभी अजिस सामने ही बरमकुन घाट दोस्तों यह पर आरती होती है आरती समय है अभी फ्ला चेंज्ज होती है अगर किसी को आरती का समय जानना है तो में कमेंट में पूछ सकता है उसको हर एक अपडेट मिले हर एक अपडेट आपको देंगे हम तो कमेंट में जरूर बताएं दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं हरिद्वार की भी हर एक जानकारी और यहां के बारे में और हरिद्वार में आजकल गंद की बहुत ही जादा जो है भक्त आके करने लगे हैं तो सफाई का थोड़ा सा ध्यान लखें सभी भक्तों से बिंती है यह आप आप सभी से निवेदन कह सकते हैं इसको कि यह देख सकते हैं हरिद्वार अभी घंटागर गाट पर भी आ चुके हैं दोस्तों काफी दिनों के बाद हमने जो है आज वेडियो बनाई है तो वेडियो को ज़्यादा से यादा शेयर करते रहें और सभी को अपडेट मिलना चाहिए हरिद्वार के दर्शन कर रहे है अब लोग और सामने हर्की पोड़ी के दिए के दोस्तों कि यह सामने हमारे हर्की पोड़ी है और है तो सब्सक्राइब करें और ज्यादा से जख वीडियो को शेयर करते रहें और हरी दूआर से लेटेड कोई भी जानकारी अगर आप लगो को चाहिए तो भी आप हमें मैसेज कर सकते हैं वह मास्थाटू के नाम से हमारा इस्टाग्राम पेज है आप वहाँ पे जाके मैं फोला करें और मैसेज करें कि अगर मौस्म की बात करूं तो यहां पर अच्छी खासी तेज धूप निकल रही है बहुत ही जादा तेज है फिलाल कर आपके हैं मौस्म कैसा हो रहा है कमेंट में जरूर बताएं आप लोगों को मिल रही होगी कि कितनी ज्यादा बीड़ है कि देख सकते हैं यह इस्तिती है फिलाल और हरकी पोड़ी पर तो आज इससे ज्यादा बीड़ है सुभा का टाइम है दोस्तों अभी तक जो है इस मंदिर पर कारिय चल रहा है दोस्तों यह कब तक खतम होका जल्दी आप लोगों को अपडेट दे दिया जाएगा वैसे तो काफी अच्छा मंदिर जो है यह बन चुका है पहले से तो काफी अच्छा बन चुका है यह देखिए हर एक डिजैन इस पर अलग अभी जो है इसके दुबारा से निर्मान हो चुका है अब भी आगे चलेंगे आगे की जानकारी भी आपको प्रोपर देंगे और सभी जल के दर्शन करें पावन जल के और जल का जो कलर है वह फिलाल जो है बिल्यू है नहीं ग्रीन है कोई औरी कलर जो है फिलाल चल रहा है दोस्तों बिल्कुली साफ चल रहा है सीसे की तरह बिल्कुली जो है कांश की तरह बिल्कुल साफ जो है आप लोगों को यहां पर दिखाई दे रहा होगा जैसे सीसे में आप लोगों को अपना चेहरा दिखाई देता है साफ इसी तरह से आज जो है जल में बिल्कुली साफ दिखाई दे रहा है अभी आगे चलते हैं आगे की जानकारी भी आपको देंगे और क्या इस दीजी है उसके बारे में आपको प्रोपर जानकारी और पूरे हरीद्वार के दरशना मुख़्ों कराते हैं सभी अपडेट आप लोगों को यहां पर दी जाती है चाहें वो होटल की हो चाहें वो धरमसाला की हो और चाहें यहां के जो भी कारी वगएरा या कोई भी अधिकारी वगएरा आ रहा हो यहां पर सभी जानकारी आप लोगों को दी जाती है और पूरे हरी दुवार का दरशन आप देख सकते हैं यहां पर अच्छी दरह से कर सकते हैं यह देख सकते हैं आप अच्छी खासी भीड़ आप लोगों के हैं आप आज नजर आ रही होगी और जल में अच्छी खासे जो है भक्तिस्नान भी कर रहे हैं यह देख सकते हैं अच्छी तरी से जो है आज भक तिसनान कर रहे हैं जल में और सामने हमारे गंगा मैय विराजमान हैं सभी हर घंगे जै गंगे मैय कमेंट में लिखेंगे तो कैसे लिए दोसतोर आज की वीडियो कमेंट में ज़रूर बताएं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए हरहर गंगे जागेंगे मिया